Welcome back to Synopsis IAS Read F I am Krishna. PT360 का जो International relations है उसमें हम पढ़ रहे थे India and its neighbour. PT360 एक कोर्स है फाइव ईयर current affairs के लिए। तो इस कोर्स की डिटेल्स अगर आप देखना चाहो तो Synopsis IAS में स्पेशल कोर्सेज में जाके इसके बारे में देख सकते हो। पाँच साल के current affairs क्यों चाहिए, क्या इसकी नेसेसिटी है, किस तरह से हम पढ़ा रहे हैं। साथ में course fees very very low, तो आप ये कोर्सेज चेकआउट कर सकते हो। साथ में जो ये कोर्स है जो हमारे जीएस का क्रैश कोर्स है प्रीलिम्स का, उसका भी पार्ट है। तो प्रीलिम्स के जो ये कुछ टॉपिक्स हैं, जैसे टॉपिक नंबर सेवन एट नाइन, ये सारे आपके PT360 में कवर होने हैं, ओवरलैप होते हैं। तो India Bangladesh की जब हम बात करते हैं, सबसे पहले आप देखोगे बॉर्डर हमें पता होने चाहिए। बॉर्डर में जो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है वो मिज़ोरम को लेके होता है। हम कई बार इसे इग्नोर कर देते हैं। मोस्टली हम ये मानते हैं कि त्रिपुरा पर ही बॉर्डर ख़त्म हो जाता है, मानते क्या है, माइंडसेट ऐसा है। दूसरा असम, अगर आप देखो दो जगह इसकी बाउंड्री टच होती है, यहाँ से ब्रह्मपुत्र भी निकलती है। वेस्ट बंगाल को कई बार हम भूल जाते हैं, डिस्पाइट that कि इतना बड़ा एरिया है, वो मेंटली आता ही नहीं है। हम बस Bangladesh को नॉर्थ ईस्ट से कनेक्ट करते रह जाते हैं, ठीक। और मेघालय और साथ में त्रिपुरा, ये भी हैं। कुछ लोकेशंस जो आपको याद रखनी है यहाँ इस मैप में, जैसे चंदन नगर न्यूज़ में रहता है, बेरूबारी के बारे में आपने काफ़ी ज़्यादा पढ़ा पॉलिटी में, ये वही बेरूबारी है, बिल्कुल बॉर्डर पर है अगर आप देखो यहाँ पर, ठीक है, बांग्ला Bangladesh और वेस्ट बंगाल के, तो ये चीज़ें हैं। फिर Bangladesh में अगर आप देखो तो रिवर का नेटवर्क बहुत अच्छा है। Bangladesh एक ऐसी कंट्री है जो इनलैंड वाटर वेज के लिए जाना जाता है। तो India ने after rail rail and road अब वाटर में भी Bangladesh से एग्रीमेंट और प्रोटोकॉल साइन किए हैं। तो यह है inland water transit and trade protocol, इन दोनों चीज़ों के लिए। ये बेसिकली ये कहता है कि आप हमारी कंट्री में आओ, India Bangladesh में जाएगा और third country other than Bangladesh अगर हमें कुछ सामान भेजना है तो हम यूज़ कर सकते हैं। साथ में नॉर्थ ईस्ट भी भेजना है तो हम कर सकते हैं। नॉर्थ ईस्ट के लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, फॉर एग्जांपल अगर मुझे नॉर्थ ईस्ट में राशन भेजना है, गेहूं चावल भेजना है, गेहूं आपका यूपी में होता है या पंजाब में होता है, वहाँ से आप नॉर्थ ईस्ट में भेजोगे दो से तीन से सेवन डेज़ लगते हैं। अभी अगर मैं म्यांमार से या Bangladesh से भेज दूँ तो एक या दो दिन में मैं पहुँचा दूँगा, राइट। पहली ये चीज़ है। दूसरा ये चिकन नेक वाली, चिकन मुर्गे की नेक छोटी सी, तो इसको कटने से हम बहुत ज़्यादा डरते हैं। चाइना यहाँ तक है, चुम्बी वैली, ये एरिया आप देखो बहुत नैरो कॉरिडोर है, तो इसकी एक अलग जियो politics है चिकन नेक की, वो फ़िलहाल इस लेक्चर में हम नहीं डिस्कस करेंगे। मेनली दो चीज़ें हैं, नॉर्थ ईस्ट को आपको मेनलैंड से कनेक्ट करना है, साथ में जो ये जियो स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस सिग्निफिकेंस है ये चिकन नेक की, वो थोड़ी सी आपको अपने कंट्रोल में लेनी है। तो जो ये एग्रीमेंट था, प्रोटोकॉल था, 1972 में साइन हुआ था, 2016 में रिवाइव हुआ था। बेसिकली क्या है, रिवर ट्रांसपोर्ट सिस्टम इनको इम्प्रूव करना है, राइट। तो जैसे कि हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के लिए जाएगा और India ही, आप जानते हो Bangladesh तो क्या ही इन्वेस्ट करेगा, India बेसिकली इंफ्रा में इन्वेस्ट करेगा।
कि हम हो सकता है थर्ड वर्ल्ड कंट्री हैं, पुअर है, लेकिन फिर भी कुछ कंट्री से तो अभी हम फिर भी थोड़े बहुत अमीर हैं। जैसे Afghanistan में हम काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं, Bangladesh, Bhutan, Nepal, राइट। तो अब ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड इंफ्रा क्या हो सकता है? पोर्ट हो सकता है, रोड, रेल, लॉजिस्टिक सपोर्ट हो सकता है, कोल्ड चेन हो सकती है, यही सारी चीज़ें हैं। तो India इन सब में इन्वेस्ट करेगा। कुछ लोकेशन जो इंपॉर्टेंट हैं वो आप ये याद कर लो, अशोगोंग पोर्ट और साथ में अखूरा चेक पोस्ट। चेक पोस्ट मतलब बॉर्डर पोर्ट होता है, ये हमने ऑलरेडी देख, देख लिया है। नेक्स्ट लेक्चर में आई थिंक देखेंगे, जहाँ पर हमने security वाले एस्पेक्ट पढ़ने हैं बॉर्डर के, ठीक। तो न्यूज़ कॉन्टेक्स्ट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो कुछ नहीं है, बस इस वजह से न्यूज़ में आते रहते हैं, तो इसको आप याद ना ही करो तो ज़्यादा बेटर है। देन एक Joint Interpretative Notes J I N, ये क्या है? बेसिकली जो इन्वेस्टमेंट को लेकर India Bangladesh के एग्रीमेंट है उनको इंटरप्रेट करना है। उसमें जो भी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड टर्म्स हैं, चाहे वो इन्वेस्टर हो, इन्वेस्टमेंट हो, टैक्सेशन, टैक्स से रिलेटेड चीज़ें हों, एम एफ एन स्टेटस है, जो भी चीज़ें हैं, डिस्प्यूट सेटलमेंट तक सब कुछ डिफाइन किया जाता है। India ने फाइनली जे I N को अप्रूव कर लिया है, बस यही न्यूज़ में। आपको ये जे I N पता होना चाहिए किस बारे में है, इन्वेस्टमेंट के बारे में। दैट्स इट, प्री में इससे ज़्यादा क्या ही पूछेगा। देन ये Haldibari Chilahati rail link, India और Bangladesh के बीच में पांचवा रेल लिंक है, इससे ज़्यादा इसकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, याद करना है तो 1965 तक ये ऑपरेशनल था। ब्रॉड गेज ये सब तो फिलहाल यूपीएससी अब पूछता नहीं है, तो फिर भी हमने एक बार नोट डाउन कर दिया ताकि आपको पता हो क्या कहानी थी। 1965 के वॉर तक ठीक था, उसके बाद ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान अलग हो गए, फिर ये सारे रेल लिंक बंद हो गए, ठीक है। बाकी रेल लिंक ये हैं, आपको याद करना हो आपकी मर्ज़ी, ये सब ना आज तक पूछे हैं और मेरी विजडम के अकॉर्डिंग ये सब हार्डली कभी पूछ ले अगर यूपीएससी आपको नचाने के लिए तो अलग बात है, राइट। देन बॉर्डर हाट, हाट जो लोग गाँव में या कस्बों में रहते हैं वो हाट जानते होंगे। बचपन में हम लोग हाट से सब्जियां लेने जाया करते थे या फिर छोटी मोटी चीज़ें, तो बेसिकली वही है, बॉर्डर पर हाट लगाएंगे लोकल लोग, और जो बॉर्डर का ट्रेड मार्केट है यहाँ पर सस्ते कपड़े, जूते, लत्ते, ये सब चीज़ें मिला करती हैं। तो वेलबीइंग को बढ़ाएंगे जो रिमोट एरियाज़ में रहते हैं लोग बिना वीज़ा के इधर उधर थोड़ा बहुत अपना जो हाटगिरी है या फिर सामान खरीदारी है वो सब कर सकते हैं, लोकल प्रोडक्ट के लिए है। कुछ लोकेशंस अगर आप याद करना चाहो तो आपकी मर्जी, अगेन नॉट दैट इंपॉर्टेंट, ठीक है। पहली मीटिंग इसकी अगरतला में हुई थी, अगेन याद करना हो तो कर लो, राइट। देन कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो Bangladesh में India चला रहा है, इन प्रोजेक्ट्स से नाम पता होने चाहिए आपको और किस बारे में है। India Bangladesh friendship pipeline project oil के लिए है। रूपपुर प्रोजेक्ट न्यूक्लियर एनर्जी के लिए है, right, to atomic energy, nuclear energy के लिए, ठीक है। जो ये फ्रेंडशिप पाइपलाइन है सिलीगुड़ी से पार्वतीपुर को जोड़ेगी, इससे ज़्यादा और आप क्या याद करोगे, ठीक। रूपपुर में क्या है, रशिया इन्वॉल्व है।
तीन कंट्री हैं, ट्राइलेटरल एग्रीमेंट है, रशिया, India और Bangladesh. India basically personal training और सपोर्ट वगैरह प्रोवाइड करेगा, रशिया मेन यहाँ पे इन्वेस्टमेंट रशिया कर रहा है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। National knowledge network digital connectivity कराएगा Bangladesh की एजुकेशन की। और आकाशवाणी मैत्री, एक ऑल India रेडियो ने एक वेंचर स्टार्ट किया था कि हम Bangladesh में भी अपनी सर्विसेज देंगे। Bangladesh के बारे में इतना ही बहुत है, इसके अलावा फिर वो रिवर वाटर डिस्प्यूट वगैरह चलते रहते हैं, वो हमने रिवर वाटर के सेक्शन में ऑलरेडी देख लिया। अब India Nepal की बात करें तो India Nepal का border despite being an open border थोड़े बहुत डिस्प्यूट्स हमें देखने को मिलते रहते हैं। India Nepal के बीच में बॉर्डर ओपन है, peace and friendship treaty of 1950 से ये डिफाइन किया गया था। आपने कई बार मूवीज़ में देखा होगा, सुना होगा कि वो क्राइम करके Nepal भाग गया, राइट। तो वो इसी वजह से है कि यहाँ का बॉर्डर ओपन है, जहाँ पर फ्री और अनरेस्ट्रिक्टेड मूवमेंट ऑफ पीपल है, आप यहाँ से वहाँ जा सकते हो, वहाँ से यहाँ आ सकते हो, ठीक है साहब जी। तो ये कुछ स्टेट्स हैं, आपको पता होना चाहिए किन किन स्टेट से जुड़ा है। वेस्ट बंगाल भी बॉर्डर शेयर करता है, ये चीज़ ध्यान रखना, बस इतना ही है। कुछ जो डिस्प्यूट के रीजन्स हैं बेसिकली उत्तराखंड में है और एक सुस्ता बिहार में है। उत्तराखंड में काला पानी को लेकर सबसे ज़्यादा होता है, काला पानी लिपुलेख आसपास ही है, then Limpiyadhura को लेकर भी होता है। काला पानी क्या है, लार्जेस्ट टेरिटोरियल डिस्प्यूट है India और Nepal के बीच में, ट्राई जंक्शन है, वहीं चाइना भी है। अगर आप देखो काला पानी ये लिपुलेख, तो ये पूरा एरिया लगभग काला पानी का है। तो यहाँ Nepal भी आ गया, चाइना भी आ गया एंड ये आ गया, ठीक है। इश्यूज ट्रीटी ऑफ सगौली से आते हैं। ट्रीटी ऑफ सगौली क्या करता है, अगर आप उत्तराखंड और Nepal के बीच की बाउंड्री देखो तो ये काली रिवर है, जिसे शारदा भी कहते हैं या महाकाली भी कहते हैं, ठीक। तो ये काली रिवर ना यहाँ से निकलती है, काला पानी से, ये कुछ इस तरह से निकलती है, ठीक है। तो एग्जैक्ट लोकेशन तो हमें नहीं पता, हम काला पानी मान सकते हैं। अब इसके ऊपर ये थोड़ी बहुत स्ट्रीम्स वगैरह निकलती है। ट्रीटी ऑफ सगौली ने यहाँ तक तो डिफाइन कर दिया था, अब इसके ऊपर जहाँ से निकलती है वो चीज़ डिफाइंड नहीं है। Nepal के अकॉर्डिंग ट्रीटी ऑफ सगौली इकलौता ऐसा डॉक्यूमेंट है जो बाउंड्री डिफाइन करती है, तो इस वजह से यहाँ पर बाउंड्री डिस्प्यूट आ जाता है बेसिकली, राइट। तो ये पूरी कहानी है। तो Nepal ने एक पॉलिटिकल मैप रिवील किया था, उसमें कहा कि काला पानी तो हमारा है, राइट। तो अब ये सगौली ट्रीटी ये कब की है, 1816 की है, हमने मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा था, तो उसका रिलेवेंस है। इंटरनेशनल रिलेशन जो आज के टाइम में आईआर है वो कल के टाइम में वर्ल्ड हिस्ट्री हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, वर्ल्ड हिस्ट्री या फिर जो हिस्ट्री है डेफिनेटली, ठीक। तो ईस्ट India कंपनी और जो गोरखा वार कहते हैं बेसिकली, ईस्ट India कंपनी और जो Nepal के गोरखा चीफ थे उनके बीच में वॉर हुआ था। एंड में जब Nepal हारने लगा या गोरखा चीफ हारने लगे तो फिर ट्रीटी हुई थी, उसको हम कहते हैं सगौली की ट्रीटी। Nepal को हड़पा नहीं था, इंडिपेंडेंट था, लेकिन ब्रिटेन ने क्या किया, एक ब्रिटिश रेजिडेंट अपना वहाँ भेज दिया था कि आप वहाँ एम्बेसडर की तरह जाओ।
ठीक है। इंडिपेंडेंट कंट्री में अपना उन्होंने रेजिडेंट भेज दिया जो नज़र रखने के लिए बेसिकली है, एम्बेसडर नहीं है, ठीक है। तो कंट्रोलिंग एजेंट नहीं है बेसिकली, बस चला गया। बट ठीक है, आप ये समझ सकते हो ऐसे कुछ लोग हैं यहाँ की वहाँ इन्फॉर्मेशन देने के लिए भेज देते हैं। इस ट्रीटी से ही बाउंड्री लाइन बनी थी। Nepal के अकॉर्डिंग क्या है, यही इकलौता ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट है बाउंड्री डिलिनेशन का। अब जैसे कि हमने काली रिवर देखी, तो जो Nepal और उत्तराखंड है, ये जो बाउंड्री, ये काली रिवर है। काली से लेकर सतलज तक के जितने भी डिस्प्यूट थे वहाँ Nepal ने कहा भैया हम हाथ जोड़ते हैं, हमें यहाँ से कोई मतलब नहीं। Nepal ने डिस्प्यूटेड तराई और लोलैंड जो ये एरिया, यहाँ पर भी अपने क्लेम छोड़ दिए थे सारे कुछ, ठीक है। बट रिसेंटली अब जब डिफाइंड ही नहीं है इस एरिया में तो दिक्कत होगी। काली इंटरनेशनल बाउंड्री बनाती है, इसी को शारदा कहते हैं, इसी को महाकाली भी कहते हैं। Nepal ने इसके बाद सिक्किम, कुमाऊं, गढ़वाल, वेस्टर्न तराई ये सारे एरिया छोड़ दिए थे। और जो ये लिपुलेख, लिम्पियाधुराई, कालापानी ईस्ट ऑफ रिवर काली है इस साइड में, अब ये इश्यूज़ आते हैं, ठीक है। ये थोड़े से इधर आते हैं तो ये सारे इश्यूज चलते रहेंगे, राइट। अब India का व्यू क्या है, वही जो मैंने आपको पूरी कहानी बताई कि बॉर्डर कालापानी से स्टार्ट होता है, आ, काली तो लिपुलेख पास के आसपास से स्टार्ट होती है और सगौली ट्रीटी नॉर्थ एरियाज़ को डिमार्केट नहीं करती है। अगर हम पुराने एडमिनिस्ट्रेटिव और रेवेन्यू रिकॉर्ड्स देखें तो कालापानी इंडियन स्टेट का पार्ट था, ठीक है, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में। चाइना ने आ, India की सॉवरेनिटी रिकग्नाइज़ की थी। चाइना ने कहा था कि हम लिपुलेख पास या लिपुलेख दर्रे के थ्रू India से ट्रेड कर लेंगे, तो अब Nepal को ये भी दिक्कत है। Then Pancheshwar dam project, Mahakali treaty भी कहते हैं। तो एनर्जी प्रोडक्शन और इरिगेशन के लिए India Nepal के बीच की ट्रीटी है, तो ये महाकाली रिवर पर है, बस आपको ये ध्यान रखना है ये चीज़। काली के बारे में हम ऑलरेडी ये पढ़ चुके हैं फैक्ट, ठीक है। और महाकाली, शारदा, टनकपुर बैराज ये दो तीन जगह काम करता है। बाकी अगर आपको ये इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स याद करने हो तो ठीक है, अदरवाइज़ ऐसा मुझे नहीं लगता कि ये पूछ लेगा यूपीएससी। इसके बाद India Bhutan की बात करते हैं। India Bhutan में जो बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं वो आई थिंक आपको क्लियर होंगे। सिक्किम है, फिर वेस्ट बंगाल है, फिर यहाँ पर असम है, देन अरुणाचल प्रदेश। एक दो तीन चार, चार ही स्टेट्स हैं, राइट, ठीक है। तो अब यहाँ पर Bhutan में बेसिकली Bhutan क्या है, India ये मानता है कि Bhutan पे अटैक करना मतलब हम पे अटैक करना, इस तरह की कुछ चीज़ है। वो हम डिटेल में वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ लेंगे कहीं और, नॉट इन दिस लेक्चर. जैसे आज के टाइम में नाटो है। तो डोकलाम, डोकलाम बेसिकली यहाँ पर है Bhutan में, डोकलाम प्लेट्यू यहाँ है। तो डोकलाम स्टैंड ऑफ जो था बेसिकली वो India चाइना का था, लेकिन डोकलाम जो लोकेशन है वो कहाँ है, Bhutan में, इस वजह से आपको पता होना चाहिए। न्यू भूटानीज टेरिटरी जो चाइना क्लेम कर रहा है, 2017 में डोकलाम प्लेट्यू में भी चाइना ने अटैक कर दिया था, वो हमें पता है। अल्टीमेटली उसमें ये माना जाता है कि India की डिप्लोमेटिक विन थी। देन एक साकटेंग, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये अरुणाचल, ये Bhutan है, ये अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पर ये Bhutan है, ये अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पर साकटेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो वहाँ पर चाइना कुछ पार्ट क्लेम कर रहा है। देन Bhutan का एक त्राशीगांग डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर, तो ये सब चीज़ें चलती रहती है। चाइना को हर तरफ से हर जगह से दिक्कत है। लोकेशन मैंने आपको बताई, डोकलाम प्लेट्यू इधर है, डोकाला यानी कि डोकलाम इधर है। इस एरिया को हम चुम्बी वैली कहते हैं। इसकी आप सिग्निफिकेंस देखो, चाइना, सिक्किम, Bhutan, इन मतलब तीन कंट्री के ट्राई जंक्शन पर है ये, ठीक। अब एक चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए, साकटेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसकी हम बात कर रहे थे। Bhutan और India ने बाउंड्री अपनी डिमार्केट कर ली थी, लगभग 700 किलोमीटर की बाउंड्री है, 699, बस ठीक है, और कुछ नहीं India Bhutan में। Then India Afghanistan, Afghanistan पे जो मेन इश्यूज आए हैं अब India Afghanistan कहें या India तालिबान, वो रिलेशंस हैं। यूएसए और तालिबान की डील हुई थी, यूएसए ने पिछले साल कहा था कि हम अपनी आर्मीज़ लेके जा रहे हैं, उसके बाद फिर तालिबान की कहानी आपने सब देखी। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट है कि तालिबान ने जब यूएस चला गया तो उसके बाद तालिबान ने Afghanistan को कैप्चर कर लिया, right. Bordering countries of Afghanistan में आपको ये याद रखना है, India भी बॉर्डर टच करती है, ऑफिशियली टच करती है, अनऑफिशियली या फिर जो आप लेटेस्ट कंडीशन है कंट्रोल या LAC line of actual control के हिसाब से देखो तो वो नहीं करती है, लेकिन आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मानोगे, ठीक है। बाकी अगर आपको याद करने हैं तो बॉर्डरिंग स्टेट्स आप याद कर सकते हो। कुछ लोकेशंस जो Afghanistan की न्यूज़ में रहती हैं, फॉर एग्जांपल पंजशीर वैली, यहाँ काफ़ी दिन तक तालिबान के अगेंस्ट लड़ाई चली थी। गजनी एरिया काफ़ी ज़्यादा, ज़ैबोल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, कांधार, ठीक है, नीमरुज, हेरात, तो ये कुछ एरियाज़ हैं जो न्यूज़ में रहते हैं। इनमें से जो भी न्यूज़ में रहे उसे आप मार्क कर लेना। कुछ सिटीज़ भी Afghanistan की बहुत न्यूज़ में रहती हैं। India के जो मेजर प्रोजेक्ट्स हैं Afghanistan में, कई सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स थे, अब तालिबान के बाद वो खतरे में पड़ गए, बट फिर भी एनीवेज पार्लियामेंट India ने बनवाई है, पावर लाइन India बनवा रहा है, देन एक सलमा डैम काफ़ी टाइम से बन रहा है, देन फूड असिस्टेंस स्कूल को रिहेबिलिटेशन और कंस्ट्रक्शन करने के लिए एक India ने प्रोग्राम चलाया है, ठीक है। टेलीविज़न नेटवर्क India एक्सपेंड कर रहा है, वुमेन की वोकेशनल ट्रेनिंग कर रहा है कहीं पर, ये लोकेशन मत याद करो, ठीक है। चाइल्ड हेल्थ के लिए एक इंदिरा गांधी इंस्टीट्यूट बनाया, Afghanistan का ओनली हॉस्पिटल फॉर चिल्ड्रन है, बस याद ध्यान रखना। देन कुछ अस्सी नब्बे ऑनगोइंग प्रोजेक्ट हैं, हर फील्ड में India इन्वेस्ट कर रहा है, तो ये सॉफ्ट डिप्लोमेसी भी कही जाती है। और India फाइनली एक बामियान हेरात रेल लिंक के लिए भी रेडी हो गया था। ये हम अगले टॉपिक में जहाँ ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी पढ़ेंगे वहाँ इसको हम डिटेल में देखेंगे। छाबार, जारान, दिलाराम, ये सब लोकेशन कहाँ हैं। हाजीगाक माइन सबसे बड़ी आयरन और माइन मानी जाती है, वहाँ फिलहाल India को ऑर्डर मिल गए, ये भी आगे हमने कवर किया।
देव शक्ति, जैसे अभी ऑपरेशन गंगा चल रहा है यूक्रेन से इंडियन सिटीज़न को निकालने के लिए, तो इससे पहले देव शक्ति चला था कि जब तालिबान Afghanistan वॉर हुआ तो वहाँ से इंडियन सिटीज़न और बाकी फॉरेन नेशनलिस्ट को भी निकालने के लिए। तो ये टॉपिक्स थे। अगले टॉपिक में हम India म्यांमार की बात करेंगे और अपने इस टॉपिक को, इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखेंगे। So thank you for watching. Do subscribe for this course prelims 2.0। इससे बेटर कोर्स, इससे सस्ता कोर्स या फिर क्वालिटी वाइज आपको कभी कहीं नहीं मिलेगा, ये आप देख चुके होंगे ऑलरेडी। और PT360 में भी हम ये सारी चीज़ें कवर कर रहे हैं। एक क्वेरी थी कि क्या आप PT360 में सर्वे एंड बजट भी इंक्लूड करोगे, तो yes we are going to cover that. So thank you for watching, have a good day.